हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर Tanuja kumari आप सभी का स्वागत अपने यूट्यूब चैनल में करती हूँ। पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों से IBN SAUD के विषय में बात की थी कि वो किस प्रकार से अपना साम्राज्य विस्तार कर पाया था, उसका प्रारंभिक जीवन कैसा रहा था तथा उसने युद्ध लड़ते हुए साम्राज्य की स्थापना अंग्रेजों के साथ उसके द्वारा अपनाई गई नीति, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय IBN SAUD के द्वारा अपनाई गई नीति की चर्चा की थी। आज के इस वीडियो में मैं उसके द्वारा जो सुधार कार्य किए गए थे उसकी चर्चा करूँगी। IBN SAUD के विषय में यदि बात की जाए तो उसे सुधारक के रूप में भी याद किया जाता है, क्योंकि उसने सभी ही क्षेत्रों में सुधार लाने का प्रयास किया था, जिस वजह से उस समय सऊदी अरब में बहुत सशक्त शासन व्यवस्था स्थापित हो पाई थी। IBN SAUD के विषय में यदि बात की जाए तो IBN SAUD के द्वारा उसने एक सकुशल शासन व्यवस्था स्थापित की थी। अपने शासन काल में लगातार विरोधियों का सामना उसने किया था और युद्धों में शामिल भी उसे होना पड़ा था, किंतु फिर भी उसने सऊदी अरब में एक कई महत्वपूर्ण सुधार कार्य तथा कार्यक्रमों को आरंभ किया था, जिस वजह से जितने भी महत्वपूर्ण कदम उसने उठाए थे उसके द्वारा सऊदी अरब में सुधार हेतु कई प्रयास किए गए थे और इसी के वजह से उसे सुधारक के तौर पे भी याद किया जाता है। यहाँ पे यदि हम और चर्चा करते हैं IBN SAUD के विषय में तो उसने खाना बदोश स्थिति जो थी उसमें सुधार लाने का कार्य किया था। यह सबसे महत्वपूर्ण कार्य IBN SAUD का कहा जा सकता है, क्योंकि सऊदी अरब में हम लोग स्पेशली देखते हैं कि वहाँ पे लोग कबीले में रहते थे, खाना बदोश जीवन व्यतीत करते थे और इसी में सुधार लाने के साथ में ही सऊदी अरब में हम सुधार की बात कर सकते हैं या सोच भी सकते हैं। और इसी को ध्यान में रखते हुए IBN SAUD ने सबसे पहले खाना बदोश स्थिति में ही सुधार लाने का कार्य किया था। IBN SAUD ने इस बात को देखते हुए कि उसके अधिकांश प्रजा खाना बदोश हैं तथा उनमें अच्छे आचरण, वेशभूषा, रहन-सहन और शांति प्रियता का अभाव है, इन्हीं को ध्यान में रखते हुए उसने इस स्थिति में सुधार लाने का कार्य किया। IBN SAUD ने इनकी स्थिति में सुधार लाने के लिए उन्हें सैन्य प्रशिक्षण भी दिया तथा उन्हें अपनी सेना में भर्ती कर लिया था। तो यहाँ पे ये दोहरा हम देख सकते हैं कि रणनीति रहा था IBN SAUD का। पहला तो ये कि उन्हें जो है खाना बदोश की जो जीवन वो व्यतीत करते थे उससे अलग कर उन्हें सैन्य प्रशिक्षण देना। तो एक यहाँ पर जब हम सैन्य प्रशिक्षण की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं डिसिप्लिन्ड लाइफ जो होता है वो अपने आप आ जाता है और सेना में भर्ती करने के साथ में यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो सेना थी उसको भी सशक्त बनाने का कार्य उसके द्वारा किया गया था। इन लोगों के लिए नज्द और हिजाज में 60 बस्तियों का निर्माण किया गया था। जब भी हम खाना बदोश जीवन से स्टैब्लिश्ड बस्तियों के विषय में बात करते हैं तो वो पारिवारिक जीवन रहन सहन तथा वेशभूषा, आचरण सभी में परिवर्तन को दर्शाता है और इसी उद्देश्य से उसने नेज्द और हजाज में साठ बस्तियों का निर्माण करवाया था, जिनमें प्रत्येक बस्ती में 400 से 600 व्यक्तियों के रहने की व्यवस्था की गई थी। तो यहाँ पे ये बिल्कुल देखा जा सकता है कि IBN SAUD के द्वारा बहुत ही सिलसिलेवार तरीके से या हम कह सकते हैं कि सिस्टमैटिक तरीके से बस्तियों का निर्माण पहले करवाया जाना और दूसरा यह निर्धारित किया जाना कि उसमें 400 से 600 व्यक्तियों के रहने की व्यवस्था की जाएगी। इस सुव्यवस्थित उसका जो रहा था, हम कह सकते हैं उसकी मनोदशा या उसकी जो कार्य प्रणाली या कार्यशैली रही थी उसको भी ये दर्शाने का कार्य करता है। इन लोगों को कृषि कार्य करने, पशुपालन करने के लिए प्रोत्साहित किया गया था। जैसा कि हम प्राचीन समय से पढ़ते आ रहे हैं, स्टोन एज के समय से ही या पेलियोलिथिक एज के समय से ही, कि जब भी हम व्यवस्थित जीवन का या बस्तियों में रहने का बात ही करते हैं तो वहीं से कृषि कार्य और पशुपालन भी प्रारंभ हो जाता है। और इसी वजह से जब वो बस्तियों में रहना प्रारंभ किए तो यहाँ पे उनके द्वारा कृषि कार्य करने और पशुपालन के लिए उन्हें प्रोत्साहित किया जाने लगा था। इनके बच्चों के लिए शिक्षा की व्यवस्था की गई थी। शिक्षा की व्यवस्था से भी यहाँ पे समझा जा सकता है कि जो उनके रहन सहन और जो उनका सोच विचार आचरण था उसमें परिवर्तन लाने का प्रयास किया गया था। अब्दुल अजीज इन्हें नियंत्रित करने के लिए धन का लालच भी देता था, साथ ही साथ कानून की भी सहायता ली जाती थी। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि जितने भी कदम उठाए जा सकते थे, जो वहाँ रहने वाले लोग थे उनको खाना बदोश की स्थिति से ऊपर निकाल करके एक व्यवस्थित जीवन व्यतीत करने के लिए, उनके आचरण में सुधार लाने के लिए ये पहला कार्य IBN SAUD के द्वारा किया गया था, क्योंकि ये इसके इम्पोर्टेंस को बहुत भली भांति समझता था। नेक्स्ट उसके द्वारा जो सुधार कार्य किए गए थे वो धार्मिक क्षेत्र में थे, जिसे हम धार्मिक सुधार भी कह सकते हैं। जिस प्रकार से खाना बदोश स्थिति में सुधार लाना बहुत अधिक आवश्यक था, उसी प्रकार से धार्मिक क्षेत्र में भी सुधार लाना उतना ही आवश्यक था। तो इसी को समझते हुए IBN SAUD ने मक्का और मदीना पर सफलता प्राप्त करने के बाद अपने आप को इस्लाम धर्म के संरक्षक के रूप में प्रचारित करना आरंभ किया था। वह जानता था कि जनसाधारण की धार्मिक भावनाओं को भावनात्मक रूप से अपने पक्ष में करने के बाद ही वह सफलतापूर्वक शासन व्यवस्था कायम कर सकता है। तो यहाँ पे ये समझा जा सकता है कि इस्लाम धर्म के संरक्षक के तौर पे अपने आप को प्रोजेक्ट करते हुए वह उसका उद्देश्य सिर्फ एक ही रहा था कि सफलतापूर्वक शासन व्यवस्था को स्थापित करना। 7 जून 1926 को मक्का के मुसलमानों की एक सभा का आयोजन करके IBN SAUD ने खिलाफत के संदर्भ में विचार विमर्श किया था। तो यहाँ पे ये मक्का का जो सभा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है यदि हम धार्मिक सुधार के क्षेत्र में बात करते हैं तो। इस विचार विमर्श का उद्देश्य था कि वह जनता में यह संदेश पहुंचाना चाहता था कि वो इस्लाम धर्म का सेवक है। तो यहाँ पे दोनों ही हमें पक्ष देखने को मिलते हैं। एक ओर तो वो अपने आप को संरक्षक भी बता रहा है इस्लाम धर्म का और दूसरी ओर इस्लाम धर्म का सेवक भी खुद को बता रहा है, जिससे ये पता चलता है कि वो धर्म के प्रति अपने समर्पण को दर्शाते हुए लोगों को अपने तरफ करने का प्रयास किया था। उसके द्वारा इस्लाम धर्म की कुरीतियों को दूर करने का भी प्रयास किया था। जैसे बहुत सारी जो हम कह सकते हैं कि रूढ़िवादिता जो जुड़ी हुई थी, उससे भी कहीं ना कहीं उसमें सुधार लाते हुए लोगों को वो जोड़ने का प्रयास कर रहा था। ऐसा करते समय उसने यह ध्यान रखा था कि इस्लाम के विरुद्ध कोई कार्य नहीं हुए हो, परंतु ये भी यहाँ पे देखा जा सकता है कि यह बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे IBN SAUD ये बिल्कुल ध्यान रख रहा था कि इस्लाम धर्म के विरुद्ध कोई भी कार्य उसके द्वारा नहीं हो पाए, जिससे कि लोग उसके और अगेंस्ट होते चले जाएं। उसने इस्लाम के प्रति अपने समर्थन के दिखावे के लिए देवी देवताओं की पूजा, मूर्ति पूजा, मजार पूजा सब का विरोध करना प्रारंभ कर दिया था। धार्मिक सुधार के अंतर्गत उसके द्वारा एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया था, जिसमें भिन्न-भिन्न कबीलों में प्रचलित विभिन्न कानूनों को समाप्त करना। तो यहाँ पर भी जब भी हम, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि पूरा समाज जो है वो कबीलों में बटा हुआ था और हर एक कबीले का अपना अलग कानून होता था, और इसको समाप्त करना या लोगों को एक साथ जोड़ना या उनमें एक हम कह सकते हैं कि समानता का भावना लाने के उद्देश्य से भी उसने जितनी अलग-अलग प्रकार की कानूनें थीं उन्हें समाप्त करने का कार्य किया था। कुरान की शरीयत को संपूर्ण देश में लागू कर दिया गया था। जैसा कि हम जानते हैं कि शरीयत बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस रखता है कुरान में जो शरीयत है इस्लाम धर्म के लिए, और इसी को संपूर्ण देश में लागू करके उसने धार्मिक क्षेत्र में बहुमूल्य योगदान भी दिया था। यहाँ पे जब हम IBN SAUD के सुधारों के विषय में बात करते हैं तो उसने खानाबदोश स्थिति में सुधार ला करके तथा धार्मिक क्षेत्र में सुधार के साथ ही उसने प्रशासनिक व्यवस्था में भी सुधार लाने का कार्य किया था। अब्दुल अजीज अपने साम्राज्य में प्रशासन के दृष्टिकोण से नज्द और हिजाज दो प्रांतों में पूरे ही देश को उसने विभाजित किया था। अपने बड़े पुत्र अमीर सौद को उसने नज्द का गवर्नर तथा उसके दूसरे पुत्र अमीर फजला को उसने हिजाज का गवर्नर बनाया था। तो जो सबसे इम्पोर्टेंट दो प्रोविंसेस रहे थे, नज्द का और हिजाज का, दोनों में ही अपने पुत्रों को नियुक्त करके एक प्रकार से वो अपने साम्राज्य को सुरक्षित भी कर पाया था और किसी भी स्थिति में यहाँ विद्रोह की स्थिति उत्पन्न नहीं होती। इसी को ध्यान में रखते हुए उसने अपने दोनों पुत्रों को नज्द और हिजाज का गवर्नर नियुक्त किया ताकि प्रशासनिक व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाया जा सके।
प्रांतीय व्यवस्था शासन की व्यवस्था के लिए उसके द्वारा प्रांतों को कई जिलों में बांटा गया था। तो यहाँ पे जब हम कहते हैं कि प्रांतों का कई जिलों में बांटा जाना, ये दर्शाता है कि उसने डिसेंट्रलाइजेशन का महत्व क्या है, उसे वो बहुत अच्छे प्रकार से समझता था और इसी वजह से उसने जो प्रोविंसेस थे उसे वो प्रांतों में अपना, प्रांतों को ज़िले में भी बांटना प्रारंभ किया था। IBN SAUD के द्वारा विदेशी राजदूतों के आदर, सम्मान और सुविधा के लिए जदा में उनके रहने के लिए स्थान बनाया था। तो यहाँ पे जदा में विदेशी राजदूतों के रहने के लिए व्यवस्था करना ये बताता है कि उसने विदेशी संबंधों को भी महत्व दिया था तथा उनके साथ में अपने जो संबंध थे उसको बेहतर बनाने का प्रयास कर रहा था। शेख यासीन नाम के कूटनीतिज्ञ को विदेशी विभाग की ज़िम्मेदारी दी गई थी। तो यहाँ पे जो शेख यासीन है, जो बहुत अच्छे कूटनीतिज्ञ रहे थे, उन्हीं को उन्होंने विदेशी विभाग का भार दिया था। 1933 में अपने बड़े पुत्र अमीर सौद को अपना उत्तराधिकारी IBN SAUD ने घोषित किया था और 1934 में उसने राज्य को सऊदी अरब का नाम प्रदान किया था। और 1934 से ही हम देखते हैं कि उसने जो उसका साम्राज्य या जो राज्य रहा था उसे उसने सऊदी अरब का नाम दिया था। और यहीं पे हमें यह देखने को मिलता है कि अब्दुल अज़ीज़ ने प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार के लिए पश्चिमी देशों का अनुसरण किया था। तो यहाँ पे पश्चिमी देशों का अनुसरण करते हुए IBN SAUD ने प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार लाने का कार्य किया था। जिस प्रकार से विदेशों में उसने देखा कि किस प्रकार से बाइफर्केशन या डिवीज़न ऑफ़ डिपार्टमेंट्स होता है या डिवीज़न ऑफ़ पूरा सोसाइटी को या जो प्रशासनिक व्यवस्था होती है, उसी के आधार पर उसने प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार लाने का कार्य किया था। यहाँ पे एक और मैं उल्लेख करना चाहूँगी कि 1933 में जो उसने अपने बड़े पुत्र अमीर सौद को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था, ये एक बहुत अच्छा उसका कदम था, क्योंकि अगर उत्तराधिकारी घोषित नहीं किया जाता तो शायद ये आगे आने वाले समय में विद्रोह की स्थिति को उत्पन्न करता। तो यहाँ पे अपने बड़े पुत्र को उत्तराधिकारी घोषित करना भी ये दर्शाता है कि वो बहुत आगे की सोच भी रखता था और इसी के साथ प्रशासनिक व्यवस्था में कोई उथल पुथल न हो, इसको भी उसने सुनिश्चित किया था। नेक्स्ट जो प्रशासनिक व्यवस्था की जब हम बात करते हैं तो उसके साथ में यदि कोई साम्राज्य हो तो उसके साथ में सैनिक सुधार अपने आप जुड़ता चला जाता है। तो यहाँ पे यदि हम देखते हैं सैनिक सुधार के विषय में कि उसने कौन कौन से कार्य किए थे तो उसके द्वारा यह समझते हुए कि एक विशाल साम्राज्य की सबसे महत्वपूर्ण ज़रूरत सेना होती है या उसकी आधार ही होती है, और इसी को ध्यान में रखते हुए उसने सेना को सुसंगठित तौर पे स्थापित करने का कार्य किया था तथा उसने आधुनिक शस्त्रों से उसे सुसज्जित भी किया था।
जैसा कि मैंने पिछले पिछले स्लाइड में आप लोगों से बात की कि उसने जो है विदेशों के साथ में भी संबंध स्थापित करने के लिए राजदूतों के रहने के लिए स्थान भी बनाया था। तो यहाँ पे विदेशों के साथ बेहतर संबंध होने के साथ ही साथ उसने विदेशों से हथियार भी मंगवाए थे ताकि अपने सेना को वो शक्तिशाली और अधिक बना सके। विदेशी विशेषज्ञों के द्वारा सैनिक प्रशिक्षण की व्यवस्था कायम की गई थी। न ही उसने न सिर्फ़ विदेशों से हथियार ही मंगवाए थे, बल्कि उसने विदेशी विशेषज्ञों को भी अपने साम्राज्य में बुला करके उनके द्वारा अपनी सेना को सैनिक प्रशिक्षण देने का भी कार्य किया था। तो यहाँ पे कुल मिला के हम ये देखते हैं कि सैनिक सुधार में भी उसने जितना हर संभव प्रयास किया जा सकता था सेना को सुदृढ़ तरीके से स्थापित करने के लिए उसने सभी कदम उठाए थे। जैसा कि यहाँ पे शस्त्रों से सुसज्जित करना, स्पेशली जो आधुनिक शस्त्र थे उनसे विदेशों से हथियार मंगाना और साथ ही साथ विशेषज्ञों को बुलाना, ये सभी दर्शाता है कि वह बहुत ही, हम कह सकते हैं कि सैनिक सुधार को इम्पोर्टेंट मानता था अपने साम्राज्य को शक्तिशाली तरीके से या सुव्यवस्थित तरीके से स्थापित करने के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे जब हम सेना की बात करते हैं तो उसके साथ में पुलिस विभाग भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और उसने इसी को ध्यान में रखते हुए पुलिस विभाग का भी पुनर्गठन किया था। देश के अंदर कानून व्यवस्था और शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए उसके द्वारा पुलिस विभाग का पुनर्गठन किया गया था। तो यहाँ पे दो उद्देश्य रहे थे उसके पुलिस विभाग का पुनर्गठन का, पहला तो कानून व्यवस्था और दूसरा शांति व्यवस्था, और इसी उद्देश्य से उसने पुलिस विभाग का पुनर्गठन किया था। उसके द्वारा तीर्थ यात्रियों की सुरक्षा पर भी विशेष ध्यान दिया गया था। तीर्थ यात्री क्योंकि लगातार आते रहते थे वहां पे, तो इस वजह से जो उसका सुरक्षा का जो पूरा कार्य था तीर्थ यात्रियों का, वह पुलिस विभाग को ही दिया गया था। नेक्स्ट यहाँ पे अन्य यदि हम सुधारों के विषय में IBN SAUD की बात करते हैं तो उसमें यातायात के क्षेत्र में सुधार भी आते हैं। अब यहाँ पे यदि हम यातायात के क्षेत्र में सुधार के विषय में बात करते हैं तो उसके द्वारा यातायात आवागमन की सुविधा पर विशेष ध्यान दिया गया था। उसने इसके लिए रेल लाइन की व्यवस्था करवाई थी या रेल लाइन बिछवाया था। विदेशों से मोटर गाड़ी बुलवाई गई थी या मंगवाई गई थी। उसके द्वारा एक विशाल railway line Dammam Riyadh rail मार्ग प्रारंभ किया गया था, जो 1955 में पूरा हुआ था। हवाई मार्ग का विकास भी उसके द्वारा किया गया था। देश में ट्रांसमोटर्स को भी उसने प्रारंभ किया था। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं कि यातायात में सुधार क्यों किया गया था। तो यहाँ जब भी यदि हम सेना के विषय में बात करते हैं या पुलिस व्यवस्था के विषय में बात करते हैं, दोनों ही समय में कि किसी भी ऐसा इमरजेंसी का सिचुएशन खड़ा हो तो एक जगह से दूसरी जगह पुलिस को भेजने के लिए भी और सेना को भी भेजने के लिए यातायात का होना या उसको बहुत अधिक उसका सुविधा होना आवश्यक हो जाता है और इसी कारण उसने यातायात के क्षेत्र में भी सुधार किया था। सबसे फर्स्ट यहाँ पे हम देखते हैं कि उसने रेल लाइन को बिछवाने का कार्य करवाया था और अन्य जितने भी माध्यम हो सकते हैं यातायात के, जैसे मोटर गाड़ी का, हवाई मार्ग का विकास तथा ट्रांसमोटर्स को प्रारंभ करना, ये सभी ही क्षेत्र में उसके द्वारा योगदान हमें देखने को मिलता है। और कहीं ना कहीं ये जो वहाँ का अर्थव्यवस्था रहा था उसमें भी यातायात का, जैसा कि हम जानते हैं कि बहुत बड़ा योगदान होता है और इसने निश्चित तौर पे IBN SAUD के साम्राज्य को आर्थिक तौर पे भी सुदृढ़ बनाने का कार्य किया था। अन्य यदि IBN SAUD के सुधारों के विषय में यदि यहाँ पे बात की जाए तो उसमें दूर संचार का विकास भी आता है। हम जैसा कि जानते हैं कि जब भी किसी भी क्षेत्र में यातायात के क्षेत्र में विकास होता है तो उसके साथ ही साथ में दूरसंचार का विकास भी अपने आप में जुड़ता चला जाता है। और यहाँ हम कह सकते हैं कि उसके द्वारा जो है ट्रांसमीटर, टेलीफोन, वायरलेस तार जैसे संचार माध्यमों का विकास किया गया था, जिससे कि सऊदी अरब पश्चिमी देशों की भांति ही विकसित हो पाया था। जैसा कि हम जानते हैं कि किसी भी क्षेत्र में यदि आपको विकास करना है तो उसमें दूरसंचार का बहुत अधिक इम्पोर्टेंस होता है और इसी को समझते हुए IBN SAUD ने दूरसंचार के क्षेत्र में भी विकास का कार्य किया था। नेक्स्ट यहाँ पे जब हम बात करते हैं कि प्रशासनिक क्षेत्र में विकास या फिर जो सामाजिक स्थिति रही थी उस समय में उसके क्षेत्र में विकास, उसको बिना शिक्षा के क्षेत्र में सुधार लाए हुए संभव हो ही नहीं सकता है। और इसी को ध्यान में रखते हुए IBN SAUD ने शैक्षणिक क्षेत्र में भी सुधार करवाया था। IBN SAUD के द्वारा प्राइमरी और मध्य विद्यालय खोले गए थे। छात्रों को विदेश में जा करके पढ़ने के लिए प्रोत्साहित किया जाता था। इन्हें छात्रवृत्ति भी प्रदान की जाती थी। यहाँ पे जैसा कि हम जानते हैं कि छात्रों का जब भी विदेशों में जा करके ज्ञान अर्जित करना होता है तो कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि जो छात्र अन्य देशों में जा करके वहाँ से शिक्षा ग्रहण करेंगे तो ये माना जाता है कि उस देश में जो अच्छी बातें हैं वहाँ वो सीख करके आएँगे और अपने देश में उसे पुनः लागू करने का प्रयास करेंगे। और इसी को बढ़ावा देते हुए IBN SAUD ने छात्रों को विदेशों में जा करके पढ़ने के लिए प्रोत्साहित भी किया, छात्रों को छात्रवृत्ति भी प्रदान की।
सेम केस हम लोग को देखने को मिलता है कि जैसे जब हम बात करते हैं फ्रांसीसी क्रांति के विषय में तो एक उसके महत्वपूर्ण कारणों में ये रहा था कि जितने भी छात्र थे जो जाके विदेशों में पढ़ते थे, वहाँ पे जितने अधिकार किसी एक व्यक्ति को मिलते थे वो एक जागरूकता का कारण बना था छात्रों के बीच में, और इसी का प्रचार प्रसार उसने आकर के, उन्होंने आकर के अपने देश में वापस फ्रांस आकर के किया था। और शायद यही यहाँ पे IBN SAUD की भी मानसिकता रही हो कि जो छात्र यदि विदेशों में जा कर के पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं वो वापस आकर के अपने देश में समाज में सुधार लाने का कार्य करेंगे। अब सबसे इम्पोर्टेंट जो यहाँ पे हो जाता है अन्य सुधारों के अलावा, वह था आर्थिक क्षेत्र में सुधार। इसके लिए उसके द्वारा कई बैंकों की स्थापना की गई थी। जैसा कि हम जानते हैं कि जब भी आर्थिक सुधार की चर्चा की जाए तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट बैंकों की स्थापना या बैंकों का ही होता है। इसी को ध्यान में रखते हुए उसने बैंकों की स्थापना करवाई थी। तेल उद्योग को विकसित करने के लिए हर संभव प्रयास किया गया था। जैसा कि हम जानते हैं कि सऊदी अरब का जो क्षेत्र है वहाँ पे तेल उत्पादन बहुत अधिक होता है और इसी के वज-, इसी के वजह से उसने तेल उद्योग को विकसित करना प्रारंभ किया था। 1933 में अमेरिका की एक कंपनी को 60 वर्ष के लिए तेल खनन का ठेका दिया गया था। तो यहाँ पे अमेरिकी कंपनी को तेल उत्खनन का जो है ठेका ये दिया जाना, ये तेल उद्योग में विकास को दर्शाता है। अमेरिका ब्रिटेन के साथ मिलकर अरब खनन सिंडिकेट की स्थापना की गई थी। अब यहाँ पे जब हम बात करते हैं अरब खनन सिंडिकेट के स्थापना की, तो ये बताता है कि IBN SAUD भले ही इनके साथ में जो है एग्रीमेंट्स कर रहा था, वो अमेरिका रहा हो या ब्रिटेन रहा हो, परंतु उसके क्या इसमें प्रॉफिट्स होंगे इसको भी ध्यान में रखते हुए उसने अरब खनन सिंडिकेट की स्थापना की थी, जिससे सोना तथा अन्य खनिजों को के उत्खनन का प्रयास किया जाने लगा था। उसके प्रयासों से तेल का उत्पादन प्रारंभ हो गया था, जिससे देश की आर्थिक स्थिति में काफी सुधार भी आया था। वहां पश्चिमी एशिया के तेल का सर्वोच्च भंडार स्थापित हो गया था। उसके द्वारा 29 मई 1933 को कैलिफोर्निया में स्टैंडर्ड वायर कंपनी की स्थापना की गई। 1932 में उसने तेल उत्पादन में स्वतंत्रता हासिल कर ली थी। उसके द्वारा खनिज के क्षेत्र में प्रगति के लिए सऊदी अरेबियन माइनिंग सिंडिकेट की स्थापना की गई थी और 1934 में सऊदी अरब खनन सिंडिकेट की स्थापना की गई थी। तेल का उत्पादन जो 10 लाख टन था वह बढ़ करके 39 करोड़ तक का हो गया था। तो यहाँ पे तेल के क्षेत्र में या उसके उत्पादन में जो विकास उसके द्वारा किया जा सकता था, उसने हर संभव प्रयास किया कि इस क्षेत्र में अधिक से अधिक प्रगति हो सके। इसके लिए जब बहुत अधिक हम कह सकते हैं कि साम्राज्य आर्थिक तौर पे सुदृढ़ नहीं था, तो उसने 1933 में अमेरिका की एक कंपनी को 60 वर्ष के लिए पहले तो है जो वो लीज पे या ठेके पर उसको दे दिया। आगे हम देखते हैं कि वो अमेरिका और ब्रिटेन के साथ में मिलकर के अरब खनन सिंडिकेट की स्थापना की थी। इस वजह से ये हुआ कि जो है उस समय देश को काफ़ी आर्थिक स्थिति में उसमें सुधार देखने को मिलता है। हालाँकि यहाँ पे हम जैसा कि जानते हैं कि पश्चिम एशिया के तेल का सर्वोच्च भंडार यहाँ पे स्थापित इस वजह से हो पाया था। फिर भी ट्वेंटी नाइन्थ में 1933 को कैलिफ़ोर्निया में स्टैंडर्ड वायर कंपनी की स्थापना 1932 में तेल उत्पादन में स्वतंत्रता हासिल करना और सऊदी अरेबियन माइनिंग सिंडिकेट की स्थापना करना, ये सभी बताता है कि इब्न जो सौद जो है वो बहुत अधिक जागरूक था उस समय के, यदि हम देखते हैं या उस समय के परिवेश को देखते हैं कि किस प्रकार से विदेशों के साथ में या उनके साथ समझौतों को करके आर्थिक क्षेत्र में विकास किया जा सके और इसी के आधार पे उसने जो उस समय का उसका साम्राज्य था उसको आर्थिक तौर पे सुदृढ़ता प्रदान करने का कार्य किया था। अब यहाँ पे यदि हम सुधारों के विषय में बात करें तो इसमें स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार भी आता है। उसके द्वारा जनसाधारण के स्वास्थ्य के प्रति भी काफ़ी ध्यान दिया गया था। इसके लिए उसने कई अस्पतालों को खुलवाया था, विदेशों से डॉक्टरों को बुलवा करके वहाँ नियुक्त किया था, जिससे कि जनसाधारण को चिकित्सा संबंधी सुविधाएँ उपलब्ध हो सकें। तो यहाँ पे IBN SAUD ने न सिर्फ़ प्रशासनिक, सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक क्षेत्र या यातायात के क्षेत्र में ही विकास नहीं किया गया था, बल्कि उसके द्वारा स्वास्थ्य क्षेत्र में भी या स्वास्थ्य व्यवस्था में भी सुधार किया गया था। जनसाधारण के स्वास्थ्य के प्रति इतना जागरूक होना ये बताता था कि वो कितना चिंतित था अपने साम्राज्य के लोगों के प्रति, जो जनसाधारण के लोग थे उनके प्रति, और इसी को ध्यान में रखते हुए उसने कई अस्पतालों को भी खुलवाया था। क्योंकि उस समय बहुत अधिक शिक्षित लोग नहीं थे साम्राज्य में तो इसी वजह से स्वास्थ्य सेवा जो है वो बहुत अच्छी प्रदान की जा सके जनसाधारण को। इस वजह से विदेशों से डॉक्टरों को बुलवा करके वहाँ उसने नियुक्त किया जाता था और जितना उससे हर संभव उसने प्रयास किया था कि जनसाधारण को चिकित्सा संबंधी सुविधाएँ उपलब्ध करवाई जा सके। इसी के साथ मैं अपने इस चर्चा को यहाँ पे विराम देती हूँ। IBN SAUD के विषय में यदि हम बात करते हैं तो ये कहा जा सकता है निश्चित तौर पे कि सऊदी अरब के इतिहास में उसे महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। वो इसलिए क्योंकि उसने अरब की स्थिति जो एक खाना बदोश की रही थी, जिस समय लोगों को ये भी जागरूकता नहीं थी कि परिवार क्या होता है, समाज क्या होता है, अधिकार क्या होते हैं, उससे ऊपर आ करके लोगों को वहाँ से उस स्थिति से ऊपर उठा करके एक व्यवस्थित जीवन में ही लाना एक बहुत बड़ा काम होता है। परंतु उसने न सिर्फ़ लोगों के सामाजिक और उनके रहन सहन और आचरण में ही सुधार किया था, बल्कि उसने धार्मिक क्षेत्र में भी सुधार करके लोगों को एक साथ जोड़ने का कार्य किया था। जब भी हम बात करते हैं किसी भी समाज के उत्थान की तो वहाँ के लोगों के बीच में एक एकता का माहौल होना बहुत अधिक आवश्यक हो जाता है और इसी को ध्यान में रखते हुए उसने लोगों को धर्म के नाम पर भी जोड़ने का काम किया था। और जब एकता समाज में उपस्थित या उत्पन्न हो गई, उसके बाद उसने प्रशासनिक क्षेत्र में विकास करना प्रारंभ किया और न ही सिर्फ उसने प्रशासनिक क्षेत्र में बल्कि आर्थिक, आगे चल करके यातायात के क्षेत्र में विकास तथा कानून व्यवस्था में विकास और स्वास्थ्य सेवा में भी उसने कई सुधार किए थे, जिस वजह से उसका योगदान अरब के, अरब साम्राज्य का या अरब के क्षेत्र में अतुलनीय हो जाता है। इसी के साथ मैं इस अपने चर्चा को यहीं पे विराम देती हूँ। यदि आप लोगों को मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you. Have a good day.